हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PareekshaBaaz पर। मेरा नाम है मोहम्मद नवाजिश और मैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आया हूं। अब ये टॉपिक है क्या, पहले थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं। देखिए, आप सब लोगों ने पिछले कुछ दिनों में न्यूज़पेपर वगैरह में पढ़ा होगा कि सूरत लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है उसको लेकर के काफ़ी विवाद रहा। अब वहाँ पर हुआ क्या, वहाँ पर हुआ ये कि जो कांग्रेस के आप कहोगे कैंडिडेट थे जिनका नाम था नीलेश कुंभानी, ठीक है, उनका एक तरीके से आप कहोगे जो नॉमिनेशन पेपर्स थे, नामांकन जो उन्होंने भरा था उसको रिजेक्ट कर दिया गया और उनका नॉमिनेशन रिजेक्ट होता है। जो सब्स्टिट्यूट कैंडिडेट है ना कांग्रेस की तरफ से दिया गया था उसका नॉमिनेशन रिजेक्ट होता है। बाकी जितने भी कैंडिडेट्स थे मैदान में वो या तो सब विड्रॉ कर लेते हैं या उनके भी नॉमिनेशंस रिजेक्ट हो जाते हैं। और अंत में क्या होता है कि बिना चुनाव लड़े, बिना वोटिंग हुए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो कैंडिडेट थे मुकेश दलाल, उनको इलेक्शन कमीशन की तरफ से क्या कर दिया जाता है, विजयी घोषित कर दिया जाता है। यानी कि कोई चुनाव नहीं हुआ, कोई इलेक्शन नहीं हुआ और उन्हें क्या कर दिया गया, डिक्लेयर कर दिया गया कि भाई आप चुने जा चुके हो। मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि अनअपोज्ड विक्ट्री उनको मिली, निर्विरोध उन्हें चुन लिया गया। अब अगर हमारे दिमाग में ये बात आती है कि भाई भारत के लोकतांत्रिक इतिहास में ये पहली बार हो गया, तो नहीं, ऐसा नहीं है। अगर आप भारत की जो चुनावी जो उसकी प्रक्रिया है <clears throat> है ना, जो हमारी इलेक्शन की हिस्ट्री है 1947 के बाद से अगर हम देखें तो 30 या उससे ज़्यादा ऐसे एमपीज रहे हैं, ठीक है, जो कि निर्विरोध चुने गए, जिनको कोई भी ऑपोजिशन नहीं था, भाई कोई चुनाव नहीं हुआ, कोई उनके सामने खड़ा नहीं हुआ और उन्हें क्या कर लिया गया, चुन लिया गया। अब ये तो है देखिए पूरा जो कॉन्टेक्स्ट है कि हम किस कॉन्टेक्स्ट में बात करने वाले हैं, ठीक है। अब एक आर्टिकल आया था, questioning the polls rain washes out play moments, ठीक है, तो इसी आर्टिकल से इंस्पायर्ड ये हम लोगों का डिस्कशन होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करते हैं कि क्या चीजें हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, देखिए मुद्दा पूरा क्या है, मुद्दा ये है कि सूरत लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है गुजरात में, ठीक है, वहां पर बीजेपी के जो कैंडिडेट हैं मुकेश दलाल, उनको अनअपोज क्या कर दिया गया, डिक्लेयर कर दिया गया। ये आप कहोगे भाई कैसे हो सकता है, किस तरीके से हो सकता है। देखो सीधी सी बात है, इलेक्शन हो रहा है, है ना। अब मान लो कि इलेक्शन में पाँच लोगों ने नॉमिनेशन फाइल किया, पाँच लोगों ने कहा भाई हम खड़े हो रहे हैं, ठीक है। तो अब उसमें क्या होगा कि जब ये पाँच लोग अपने नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करते हैं, जब अपना नामांकन करने के लिए जाते हैं, नामांकन पेपर जो है उन्होंने अपने जमा कर दिए, तो अब उसको क्या किया जाता है, इनके नामांकन पेपर जो होते हैं वो रिव्यू किया जाता है, है ना, उनकी समीक्षा की जाती है कि भाई जो जानकारी आपने दी है वो सही है या नहीं है। और फिर इलेक्शन कमीशन जो होता है, मतलब या जो भी वहाँ पर अधिकारी है, जो आपका रिटर्निंग ऑफिसर होता है, आरओ जो होता है, वो टाइम भी देता है कैंडिडेट्स को कि भाई अगर आप विड्रॉ करना चाहें, अपना नॉमिनेशन विड्रॉ करना चाहें, अपना नाम वापस लेना चाहें, आप सोचो कि भाई हमको नहीं लड़ना चुनाव, आप नाम वापस लेना चाहो तो उसकी भी एक टाइम लिमिट होती है, ठीक। तो अब कोई भी व्यक्ति अनअपोज्ड कब चुना जा सकता है? भाई पहली स्थिति तो ये है कि उसके विरोध में कोई खड़ा ही नहीं हुआ, भाई अकेला उसने अपना उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से अकेला कैंडिडेट है, उसके विरोध में कोई खड़ा ही नहीं हुआ है, किसी ने नॉमिनेशन ही नहीं फाइल किया, तब ऐसा हो सकता है। दूसरी स्थिति ये आ सकती है कि भाई खड़े तो हुए लोग, है ना, लोगों ने अपना नॉमिनेशन फाइल तो किया, नामांकन किया तो, लेकिन उनका नामांकन क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया, है ना, उन्होंने कुछ ना कुछ गलत जानकारी दे दी, पेपर सही तरीके से नहीं दिए, या फिर कहीं पर उनसे कुछ गलती हो गई और उनका नॉमिनेशन क्या हो गया भाई, रिजेक्ट हो गया, ठीक। या फिर ये हो जाए कि भाई जितने भी ओपोनेंट्स थे, जितने भी विरोधी थे, उन सब ने क्या कर लिया, अपना नाम विड्रॉ कर लिया कि भाई हम जो है वो लड़ेंगे ही नहीं। तो अगर ऐसी स्थिति हो जाती है तो चुनाव आयोग क्या कर देता है कि भाई जो व्यक्ति बचा है उसे क्या कर दिया जाए, उसे विक्टर डिक्लेयर कर दिया जाए कि वो क्या हो गया, जीत गया। अब ऐसे में कोई चुनाव कराने की जरूरत नहीं है, वोट वगैरह डलवाने की क्या जरूरत है भाई, जब ऑप्शंस ही नहीं है तो आप वोट डाल करके करोगे क्या, ठीक है। अब अगर हम गेटिंग अपोज्ड अनइलेक्टेड की बात करें कि भाई निर्विरोध चुना जाना, क्या ये लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से सही है? तो बिल्कुल आप कहोगे कि जो कानून है उस कानून के दायरे में रहते हुए अगर हम देखें तो बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई गलत चीज नहीं है। आप ये नहीं कहोगे कुछ गैर कानूनी हुआ है, कुछ इलीगल हुआ है, ठीक है। और मैंने बताया कि ऐसा नहीं है कि भाई ये आप कहोगे कि भाई पहली बार इतिहास में ऐसा कुछ हो गया। 35 के आसपास कैंडिडेट्स हैं जो कि चुने जा चुके हैं अगर हम अनअपोज्ड की बात करें, ठीक है। एमपीज की बात करोगे तो ज्यादातर एमपीज अगर हम देखें तो 1952 का जो इलेक्शन था, 57 का जो इलेक्शन था, 67 का जो इलेक्शन था, है ना, ज्यादातर एमपीज उस टाइम पर अनअपोज्ड इलेक्ट किए गए थे, ठीक। अब यहां पर आता है जो कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स हैं, ठीक है, 1961 के कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स, यानी कि चुनाव कैसे कराया जाएगा इसको लेकर के जो नियम है उसमें जो रूल 11 है, ठीक है, जो रूल 11 है वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि जो रिटर्निंग ऑफिसर होगा, जो आरओ होगा, वो क्या करेगा, अपने ऑफिस में किसी जगह पर जितने भी कैंडिडेट्स हैं ना उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में, उन सबकी एक लिस्ट क्या कर देगा, एफिक्स करवाएगा, यानी कि चिपका दी जाएगी, भाई देखो ये लिस्ट है, ठीक। अब अगर ऐसा होता है कि जो कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स हैं, जितने लोग चुनाव लड़ रहे हैं, अगर उनका नंबर कॉन्स्टिट्यूएंसी के नंबर के बराबर हो जाए, मतलब भाई देखो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, है ना, और एक कैंडिडेट है, या फिर ऐसा हो कि मान लो वो पाँच कॉन्स्टिट्यूएंसी को देख रहा है और वहाँ पर आप देख रहे हो भाई चार कैंडिडेट्स हैं, नंबर कम है, तो ऐसी स्थिति में आप सोचो अगर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात हो रही है और कैंडिडेट ही एक है, तो वो क्या करेगा, जैसे ही वो नाम चिपकाएगा तो यहाँ पर सब सेक्शन टू आ जाता है या फिर सब सेक्शन थ्री आ जाता है, ठीक है। और इसके अंदर वो क्या कर देगा, इसके अंदर वो डिक्लेयर कर देगा कि भाई देखो ये क्या हो गया, मतलब आप इसे निर्विरोध क्या कर सकते हो, चुन सकते हो, ठीक है। अब इलेक्शन साइकिल की देखो बात करें, चुनाव का टाइम चल रहा है, तो इसमें तीन फेजेस होती हैं। आपका प्री इलेक्शन हो जाएगा, इलेक्शन पीरियड हो जाएगा और पोस्ट इलेक्शन हो जाएगा। प्री इलेक्शन में क्या होगा, इलेक्शन कमीशन पूरी प्लानिंग करेगा, पूरी ट्रेनिंग देगा, ठीक है, पूरी इंफॉर्मेशन और रजिस्ट्रेशन वगैरह जितनी भी चीजें होती है, पार्टी का रजिस्ट्रेशन कराना है, ठीक है, या लोगों तक इंफॉर्मेशन स्प्रेड करनी है, उनको जानकारी देनी है, ट्रेनिंग देना है लोगों को, ठीक है, पूरा प्लानिंग के चुनाव किस तरीके से कराया जाएगा, ये सारी चीजें आपका किसमें आ जाती है, प्री इलेक्शन पीरियड में आती हैं। इलेक्शन पीरियड में क्या होगा भाई, लोग कैंपेनिंग करना शुरू करेंगे, अपना प्रचार करना शुरू करेंगे, ठीक है, नॉमिनेशन फाइल होगा, नामांकन होगा, वोटिंग होगी और फिर रिजल्ट आ जाएगा, ठीक। पोस्ट इलेक्शन में क्या होगा, रिव्यू, ठीक है, रिव्यू होगा, मतलब सारी चीजें सही तरीके से हुई कि नहीं हुई, रिफॉर्म, अगर किसी सुधार की जरूरत है रिफॉर्म आपको देखने को मिलेगा, और स्ट्रेटजी मतलब रणनीतियां क्या होनी चाहिए ताकि हम अपनी लोकतांत्रिक प्रक्रिया को और बेहतर जो है बनाया जाए, ठीक है। अब चलते हैं जो करंट इशू है उसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं, ठीक है। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होगा इन सारी चीजों को लेकर के। देखिए हुआ ये कि भाई ऑपोजिशन पार्टी का जो कैंडिडेट है सूरत से, ठीक, उन्होंने क्या किया था, three sets of nomination papers file किए थे। आप चार सेट फाइल कर सकते हो, ठीक है। मतलब होता यह है कि जब भी आप अपने नॉमिनेशन पेपर फाइल करने के लिए जाते हो, नॉमिनेशन फाइल करने के लिए जाओगे, नामांकन करने के लिए जब जाओगे, मान लो आप चुनाव लड़ रहे हो, आप गए भाई हमको नामांकन कराना है, तो नामांकन में ऑप्शन होता है कि आप चार सेट फाइल कर सकते हो, ठीक है, चार सेट पेपर्स, ठीक। क्यों ऐसा किया जाता है, मान लो एक सेट में कुछ गलती हो गई तो दूसरा सही हो जाएगा, दूसरे में गलती हो गई तो तीसरा सही हो जाएगा, तीसरे में गलती हो गई तो चौथा सही हो जाएगा, इसलिए चार सेट का ऑप्शन है। इन्होंने तीन सेट नॉमिनेशन पेपर्स जो हैं वो फाइल किए, ठीक है। और होता यह है कि भाई आप चुनाव लड़ना चाहते हो तो कोई प्रपोजर होना चाहिए, कोई प्रस्तावक होना चाहिए ना, कोई आपका नाम भी तो प्रस्तावित करे। ये एक तरीके से भाई कोई सपोर्ट कर रहा है आपको कि नहीं कर रहा है। अब मैं बताऊंगा इसमें कि जो, अ, रिकॉग्नाइज्ड पार्टीज होती हैं और जो अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज होती हैं उसमें प्रपोजर्स डिफरेंट होते हैं, ठीक है, अलग-अलग होते हैं। अगर आप प्रपोजर्स की बात करोगे तो इन्होंने अपने तीनों नॉमिनेशन पेपर्स में, क्योंकि कांग्रेस से पेपर फाइल कर रहे थे, कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट थे, तो इसका मतलब भाई कहोगे नेशनल पार्टी के हैं, रिकॉग्नाइज्ड पार्टी के हैं, तो उसमें एक प्रपोजर चाहिए होता है, है ना। आप अगर जाओगे अपना नॉमिनेशन पेपर फाइल करने तो आपको कितना प्रपोजर चाहिए होगा, एक। एक व्यक्ति आपको प्रपोज कर रहा है कि हाँ भाई हम प्रपोज कर रहे हैं, हम प्रस्तावित कर रहे हैं कि चुनाव लड़े, उसने साइन कर दिया तो वो आपका प्रपोजर हो जाएगा। अब इनके ब्रदर इन लॉ, ठीक है, इनका नेफ्यू और इनका बिजनेस पार्टनर, ये तीन लोग थे जिन्होंने अलग-अलग नॉमिनेशन पेपर्स पर इनके प्रपोजर के तौर पर साइन किए कि हाँ हम प्रस्तावित कर रहे हैं, ठीक। अब हुआ ये कि जो रूलिंग पार्टी के वर्कर्स हैं, भाई रूलिंग पार्टी यानी कि बीजेपी के जो वर्कर्स हैं, उन्होंने क्या किया, ऑपोजिशन कैंडिडेट्स के नॉमिनेशन को लेकर के सवाल उठाया। मतलब ये जो नीलेश कुंभानी हैं, इनके नॉमिनेशन पेपर्स को लेकर के बीजेपी के जो वर्कर्स हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने ऑब्जेक्शन किया। अब ऑब्जेक्शन क्या किया, उन्होंने कहा देखो प्रपोजर्स की जो साइन है ना वो जेन्युइन नहीं है, है ना, जो साइन उनके दिखाए गए हैं नॉमिनेशन पेपर्स पर वो गलत हैं, ठीक। अब रिजेक्शन कैसे हुआ? रिजेक्शन ये हुआ, देखो आरओ ने एक तरफ तो जो बीजेपी के वर्कर्स हैं उन्होंने एलिगेशन लगाया कि भाई जिन लोगों के साइन इस पर कराए गए साइन ठीक नहीं है। फिर क्या होता है कि इनके जो प्रपोजर्स थे, इनका ब्रदर इन लॉ, इनका नेफ्यू, इनका बिजनेस पार्टनर, उन्होंने एफिडेविट दे दिया आरओ को, रिटर्निंग ऑफिसर को, कि नॉमिनेशन पेपर पर जो साइन है वो साइन हमारे है ही नहीं, हमने साइन किए ही नहीं थे, हमने तो प्रपोज ही नहीं किया था, ठीक। फिर आरओ ने कैंडिडेट मतलब नीलेश कुंभानी को कहा भैया इस पर रिप्लाई दे दो, कुछ क्लैरिफिकेशन दो, कुछ सफाई दो कि ये मामला क्या चल रहा है। अब वो क्लैरिफाई नहीं कर पाए, ठीक है, इस वजह से उनका जो तीनों के तीनों नॉमिनेशन पेपर्स थे वो क्या कर दिए गए, रिजेक्ट कर दिए गए। सबसे पहली चीज तो ये है। अब दूसरों के भी नॉमिनेशन पेपर्स रिजेक्ट होते हैं, ठीक। एक चीज यहां पर और है, देखो जब भी कोई पार्टी, जब भी कोई पार्टी कोई कैंडिडेट किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उतारती है ना, आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि एक होता है जिसको आप कहोगे मेन कैंडिडेट है, है ना, मुख्य, जिसको चुनाव लड़ना है, भाई उसने अपना नॉमिनेशन पेपर फाइल किया, लेकिन साथ ही साथ पार्टी एक सब्स्टिट्यूट कैंडिडेट भी रखती है, मतलब एक विकल्प रखती है, विकल्प रखती है, है ना भाई। जैसे मान लो कि पर्सन एक्स ने नॉमिनेशन फाइल किया, अब इनको चुनाव लड़ना है, तो पार्टी क्या करेगी, एक पर्सन वाई, एक दूसरे इंसान का भी कैंडिडेचर वहां पर दे देगी, नॉमिनेशन फाइल करा देगी। वो इसलिए होता है कि भाई जो मेन कैंडिडेट है, जो ओरिजिनल कैंडिडेट है, अगर उसका नॉमिनेशन किसी तरीके से कैंसिल हो जाता है या रिजेक्ट हो जाता है तो कम से कम जो सब्स्टिट्यूट है वो तो चुनाव लड़ लेगा। मगर यहां पर क्या हुआ, यहां पर जो ओरिजिनल कैंडिडेट है नीलेश कुंभानी, उनका पहले नॉमिनेशन रिजेक्ट होता है, फिर जो सब्स्टिट्यूट कैंडिडेट मतलब इनकी जगह पर जिसको चुनाव लड़ना था उसका भी आप देखोगे जो नॉमिनेशन है वो रिजेक्ट हो जाता है। और सेम चीज, बिल्कुल सेम चीज वहां पर भी जो प्रपोजर्स थे, जो प्रस्तावक थे, उनके सिग्नेचर जो हैं वो क्या नहीं हो रहे थे, जेन्युइन नहीं पाए गए कि भाई साइन गलत है ये, ठीक। बाकी के जो लोग बचे हुए थे, बाकी के जो कैंडिडेट्स बचे हुए थे, उन्होंने या तो अपना नाम विड्रॉ कर लिया, नाम वापस ले लिया, या फिर उन्होंने कह दिया कि भाई, या फिर उनका भी नॉमिनेशन क्या हो गया, रिजेक्ट हो गया। तो ये पूरी की पूरी चीजें हमें देखने को मिलती हैं। अब आते हैं हम थोड़ा सा ये रिटर्निंग ऑफिसर जान लो भाई, इंपॉर्टेंट है, बार बार बात चल रही है। रिटर्निंग ऑफिसर मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो कि किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में, ठीक है, किसी एक संसदीय क्षेत्र में अगर आप देखोगे, किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में चुनाव कराने की जो पूरी जिम्मेदारी होती है वो पूरी जिम्मेदारी किसकी होती है, आपका जो रिटर्निंग ऑफिसर होता है उसकी होती है। इसको अपॉइंट कौन करता है, इलेक्शन कमीशन अपॉइंट करती है, ठीक। पूरी की पूरी जो इलेक्टोरल प्रोसेस है, जो चुनावी प्रक्रिया है, ठीक है, उस संसदीय क्षेत्र में, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसकी देखभाल करने की जिम्मेदारी किसकी है, आरओ की होती है, रिटर्निंग ऑफिसर की होती है। अब इसका काम क्या होता है कि कैंडिडेट्स के नॉमिनेशंस को एक्सेप्ट करना, उनके नामांकन को, ठीक है, एक्सेप्ट करना, उनके जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं उनको स्क्रूटनाइज करना, यानी कि जो नामांकन के लिए जो पेपर वगैरह दिए ना उनको रिव्यू करना, उनकी समीक्षा करना कि कुछ गलत तो नहीं है, अलॉटिंग सिंबल्स टू कैंडिडेट्स। अब देखो जो नेशनल पार्टीज हैं या रिकॉग्नाइज्ड पार्टीज हैं उनके तो अपने सिंबल हैं, वो तो उसी चुनाव चिन्ह को लेकर के जाएंगे, मगर जो इंडिपेंडेंट लड़ रहे होते हैं उनको सिंबल्स अलॉट करना ये भी किसका काम होता है, आरओ का काम होता है, ठीक। कंडक्टिंग पोलिंग प्रोसेस, यानी कि पूरी चुनाव की जो प्रक्रिया है उसको कराना, और लास्ट में आएगा काउंटिंग वोट्स, ठीक है। तो अब आरओ की पूरी जिम्मेदारी होती है कि जो इलेक्शन है, जो चुनाव है, वो फेयर हो, निष्पक्ष हो, इम्पार्शियल हो, किसी भी तरीके का भेदभाव उसमें ना किया जाए, और अकॉर्डिंग टू लॉ हो, यानी कि जो कानून है उसके हिसाब से हो, ठीक। अब चलते हैं कि भारत में नॉमिनेशन को लेकर के, नामांकन को लेकर के कानून आखिर है क्या। देखो ये सारी चीजें कंट्रोल होती हैं किससे, आरपीए से, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट है 1951 का।
उसी के अंदर ये सारी चीजें आती हैं। अब उसका सेक्शन 33, सबसे पहला इंपॉर्टेंट सेक्शन अगर आप देखोगे तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट सेक्शन आ जाएगा आपका सेक्शन 33। सेक्शन 33 ये कहता है कि चुनाव लड़ने के लिए वैलिड नॉमिनेशन जरूरी है। वैलिड नॉमिनेशन जरूरी है अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हो। और चुनाव लड़ने के लिए क्या है भाई, आप एक इलेक्टर होने चाहिए। इलेक्टर का मतलब क्या हुआ? इलेक्टर का मतलब ये हुआ कि आपका जो भारत में है ना इलेक्टोरल रोल है, ठीक, किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, भारत की किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, किसी भी संसदीय क्षेत्र में अगर इलेक्टोरल रोल है, उसके अंदर आपका नाम है, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से जाकर के चुनाव लड़ सकते हो। मतलब यहां पर यह शर्त नहीं है कि आप जिस जगह से चुनाव लड़ रहे हैं उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी का जो इलेक्टोरल रोल होगा उसमें आपका नाम होना चाहिए, ठीक है। मतदाता सूची वहां की नहीं भी है किसी दूसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी के, तब भी आप चुनाव लड़ सकते हो, है ना। जैसे भाई अगर हम, अ, पीएम मोदी की बात करें तो उन्होंने वाराणसी से चुनाव लड़ा, ठीक है। आप अगर, अ, राहुल गांधी की बात करोगे तो वो केरल से जाकर के चुनाव लड़ रहे हैं, तो ऐसा थोड़ी होगा कि केरल की मतदाता सूची में उनका नाम है। तो चुनाव आप कहीं से भी लड़ सकते हो, बस आपका नाम किसी ना किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के इलेक्टोरल रोल में होना चाहिए, मतदाता सूची में होना चाहिए, और आपकी एज जो है वो 25 साल से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक। अब आता है कि प्रपोजर्स, मैंने कहा ना प्रस्तावक, जो रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं, मतलब जो इलेक्शन कमीशन ने जिन, अ, राजनीतिक दलों को मान्यता दे रखी कि भाई ये रिकॉग्नाइज्ड हैं, उनके लिए क्या है, उनके लिए है कि भाई आपका कोई प्रपोजर होना चाहिए। आप चुनाव लड़ना चाहते हो, आपका कोई प्रपोजर होना चाहिए। लेकिन यहां पर है बात, मान लीजिए <clears throat> कि एक इंडिविजुअल है और वो है कहां से, केरला से। अब वो चुनाव लड़ना चाहता है कहां पर, यूपी में। यूपी में कहां पर, मान लीजिए कि यूपी में भाई वो, अ, मथुरा से चुनाव लड़ना चाहता है, ठीक। अब वो है कहां का, केरल का, तो वो चुनाव लड़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। केरल में अगर किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसका नाम है मतदाता सूची में, चुनाव लड़ सकता है। बट यहां पर प्रपोजर जो होगा वो कहां का होना चाहिए, मथुरा का होना चाहिए। मतलब प्रस्तावक आप केरल से अपने साथ नहीं ला सकते। जिस, आ, संसदीय क्षेत्र से आप चुनाव लड़ना चाहते हैं वहीं का कोई व्यक्ति जिसका मतदाता सूची में नाम है वो आपका क्या बन जाए, प्रस्तावक बन जाए, ठीक है। अब यहां पर एक चीज है कि रिकॉग्नाइज्ड पार्टी में क्या होना चाहिए, केवल एक प्रपोजर की जरूरत होती है, मतलब केवल एक इंसान आपके पेपर पर साइन कर दे कि हाँ भैया हम प्रस्तावक हैं। लेकिन जब बात आएगी अनरिकॉग्नाइज्ड पार्टीज की, जैसे मान लो कि आज आपने क्या किया भाई, आपने कोई पार्टी बना ली, आपकी पार्टी का नाम है एक्स वाई जेड पार्टी, ठीक। अब ये एक्स वाई जेड पार्टी जो है इसको इलेक्शन कमीशन ने रिकॉग्नाइज नहीं किया, मान्यता नहीं दी, आप चुनाव लड़ने के लिए जा रहे हैं, या फिर आपने कोई पार्टी नहीं बनाई, आप इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, ठीक है, आप स्वतंत्र निर्दलीय लड़ना चाहते हैं कि आप किसी दल से संबंधित नहीं, हम तो निर्दलीय लड़ेंगे, इंडिपेंडेंट लड़ेंगे, तो ऐसी स्थिति में आपके पास ऑप्शन क्या है, आप चुनाव लड़िए, ठीक है, लेकिन आपको कितने प्रस्तावकों की जरूरत होगी, टेन प्रपोजर्स की जरूरत होगी, ठीक है, दस प्रस्तावकों की जरूरत होगी। और जैसा मैंने बताया था कि फोर नॉमिनेशन पेपर्स जो है वो फाइल कर सकते हो मैक्सिमम, यानी कि जो रिकॉग्नाइज्ड पार्टी के कैंडिडेट हैं वो भी चार नॉमिनेशन पेपर फाइल कर सकते हैं, जो अनरिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज के हैं वो भी चार नॉमिनेशन पेपर्स फाइल कर सकते हैं, जो इंडिपेंडेंट है वो भी चार। लेकिन डिफरेंस क्या आएगा कि अगर आप रिकॉग्नाइज्ड पार्टी से हो, मान्यता प्राप्त जो राजनीतिक दल हैं उनसे हो, तो आपको चार पेपर फाइल करने के लिए चार प्रपोजर्स की जरूरत होगी, अलग-अलग प्रपोजर चारों पेपर्स के लिए, ठीक है। और अगर आप अनरिकॉग्नाइज्ड हैं या फिर इंडिपेंडेंट हैं तो हर नॉमिनेशन पेपर के लिए आपको दस प्रपोजर्स चाहिए होंगे, यानी कि चार नॉमिनेशन पेपर्स फाइल करने के लिए आपको इन टोटल फोर्टी प्रपोजर्स की क्या होगी, रिक्वायरमेंट होगी, जरूरत होगी, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहां पर एक चीज आ जाती है कि ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि एक्सेप्टेंस के चांसेस, ठीक है, मान्यता मिलने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाएं। मैंने जैसे बताया था कि एक नॉमिनेशन पेपर में गलती हो सकती है, लेकिन चारों में अगर वो गलती हो रही है तो इसका मतलब फिर गड़बड़ कुछ ना कुछ जरूर है, ठीक है। अब आता है स्क्रूटनी ऑफ नॉमिनेशन पेपर्स कि भाई आपने नॉमिनेशन पेपर फाइल कर दिया, तो आरपीए का सेक्शन थर्टी सिक्स है ना, इस कानून का अगर आप सेक्शन थर्टी सिक्स देखोगे तो ये मतलब एक तरीके से कहोगे अथॉरिटी देता है, अधिकार देता है किसको, रिटर्निंग ऑफिसर को, कि वो क्या करेगा, नॉमिनेशन पेपर्स की स्क्रूटनी करेगा, है ना, उनको देखेगा कि पूरी तरीके से सही है कि नहीं है, ठीक। अब आरओ को यह बोला गया है कि रिटर्निंग ऑफिसर ऐसा नहीं करेगा कि थोड़ा बहुत हल्का फुल्का अगर कुछ उन्नीस बीस है तो उसको रिजेक्ट कर दे, मतलब डिफेक्ट अगर है और वो सब्सटेंशियल कैरेक्टर का नहीं है, थोड़ी बहुत कमी है लेकिन बहुत बड़ी कोई कमी नहीं है, तो रिजेक्ट नहीं करना चाहिए उसको। लेकिन यहां पर एक चीज है कि अगर सिग्नेचर जो है कैंडिडेट के, कैंडिडेट का सिग्नेचर, प्रपोजर का सिग्नेचर अगर वो जेन्युइन नहीं है, उसको पता चलता है कि ये तो साइन ही गलत है, है ना, तो उस ग्राउंड पर रिजेक्शन जो है वो हो सकता है, नॉमिनेशन पेपर्स को रिजेक्ट किया जा सकता है। अब चलते हैं कि ये जो अनअपोज्ड इलेक्शन है कैंडिडेट्स का, इसकी जो प्रिवेलेंस है, मान लो कि धीरे धीरे ऐसे केसेस जो हैं बढ़ना शुरू हो जाएं और ज्यादा कैंडिडेट्स जो हैं अनअपोज्ड चुने जाएं, ठीक है, तो उससे क्या इश्यूज हैं, क्या दिक्कतें क्या हैं भाई? तो देखो, सबसे पहली चीज है नोटा वोटर्स। अब बहुत सारे लोग जो हैं जब अपना वोट देने के लिए जाते हैं तो वो चूज करते हैं किससे, नोटा को, कि भाई नन ऑफ द अबव, हम इनमें से किसी भी कैंडिडेट को वोट नहीं देंगे। अब ये नोटा आया कहां से? देखिए दो हज़ार तेरह, 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शंस दिए इलेक्शन कमीशन को कि आप जब चुनाव कराइए तो चुनाव कराने के टाइम पर एक ऑप्शन दीजिए NOTA, none of the above. जैसे मान लो कि भाई मैं वोट देने के लिए जा रहा हूं, अब मैं वोट देने गया, मुझे किसी कैंडिडेट को वोट नहीं देना, तब मैं क्या करूं? तो उसके लिए एक ऑप्शन मिल गया <clears throat> कि आप नोटा दबा सकते हो, नोटा पर आप वोट डाल दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपका वोट चला गया भाई, नन ऑफ द अबव, ठीक। अब बात यह है कि अगर किसी व्यक्ति को, जैसे मान लो सूरत में जो हुआ, तो सूरत में बात यह हो रही है कि भाई जो कैंडिडेट है उसे बिना चुनाव कराए गए विक्टर डिक्लेयर कर दिया गया कि आप जीत गए हो, ठीक है, आपको सर्टिफिकेट मिल गया, विक्ट्री सर्टिफिकेट मिल गया। तो लोग कह रहे हैं कि चुनाव होना चाहिए था, और हो सकता है कि बहुत सारे लोग NOTA option none of the above पर जाकर के वोट दे देते, है ना, वो देखते कि ऑप्शन में कोई है ही नहीं तो वो नोटा दबा देते, ठीक। अब बात यह है कि नोटा 2013 में आया, नोटा क्यों लाया गया था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं और कैंडिडेट्स जो है ना, उनको थोड़ा सा ये समझ में आए कि लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं। जैसे मान लो भाई ज्यादातर लोग अगर नोटा दबाते हैं, नोटा को चूज करते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, पॉलिटिकल पार्टीज को लगेगा यार मतलब पब्लिक हमें पसंद नहीं कर रही, कैंडिडेट्स को लगेगा पब्लिक हमें पसंद नहीं कर रही है, ज्यादातर वोट्स तो नोटा पर चले गए, ठीक। लेकिन द पॉइंट इज कि नोटा अगर 99% लोग, मान लीजिए कि किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में 100% जो वोटर्स हैं उनमें से 99% वोटर्स भी अगर नोटा दबा देते हैं, तब भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा भाई। तब भी ऐसा नहीं कि इलेक्शन कैंसिल हो जाएगा कि 99% लोगों ने नोटा को चुना है, केवल 1% वोट मिले। तब भी क्या होगा कि जो 1% वोट मिले हैं इसमें से जिसको ज्यादा वोट मिल गए वो जीत जाएगा। तो ये बताओ फिर ये नोटा से कोई फायदा हुआ?
भाई नोटा से फायदा क्या हुआ? और जब नोटा से इलेक्शन के रिजल्ट पर कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है तो हम ये कैसे कह सकते हैं कि फिर पॉलिटिकल पार्टीज हैं या कैंडिडेट्स जो हैं उनको उनकी सेहत पर कोई फर्क पड़ेगा? वो तो कहेंगे ना आप सारे के सारे लोग नोटा दबा करके चले आओ, जिसको एक वोट मिल गया वो जीत जाएगा, बात खत्म हो गई। समझ में आ गई बात? तो नोटा है तो, लेकिन नोटा का कोई मतलब यहां पर नहीं है। दूसरी जो चीज आती है वो आती है undermining the relevance of voters. ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो आरपीए में इलेक्टर की जहां तक बात है, मतदाता जिसे हम कहते हैं, वो मतदाता है कौन? एक ऐसा इंसान होता है जिसकी किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी के इलेक्टोरल रोल में नाम है, ठीक है भाई, किसी संसदीय क्षेत्र में जो मतदाता सूची है उस मतदाता सूची में उस व्यक्ति का नाम है जिस समय पर चुनाव हो रहा है उस टाइम पर, और उसके ऊपर किसी तरीके का कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं है, है ना, किसी तरीके से उसको अयोग्य घोषित नहीं किया गया है कि आप चुनाव में वोट नहीं डाल सकते हो, ठीक है। अब बात क्या हो रही है कि जब इस तरीके से कोई इंसान अनअपोज्ड इलेक्ट हो जाता है तो ये इलेक्टर तो उस पूरी प्रोसेस से बाहर हो गए ना, पूरी प्रक्रिया से तो गायब, ये तो बाहर हो गए, इनका कोई रोल, इनकी कोई भूमिका नहीं बची। भाई एक ऐसा इंसान जिससे किसी भी इंसान का वोट नहीं मिला, वो इंसान पार्लियामेंट में जाकर के बैठेगा, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करेगा, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को लेकर के डिसीजंस लेगा, फैसले लेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो इंसान अनअपोज चुना गया है, वहां के जो इलेक्टर्स हैं, वहां के जो वोटर्स हैं, इनकी तो कोई वैल्यू नहीं बची। फिर क्या बचा इनका? समझ में आ रही बात? ठीक है। तो अब हमारा जो प्रेजेंट सिस्टम है, जो वर्तमान में हमारे यहां पर चुनावी प्रणाली चल रही है, उसमें यही एक चीज है, ठीक है, कि जब तक आपको चॉइस नहीं दी जाएगी, <clears throat> जब तक जो कैंडिडेट्स हैं, मतलब आप कह सकते हो कि ये जो हमारी इलेक्शन प्रोसेस है ये किसे फेवर कर रही है? कैंडिडेट्स को। भाई अगर हमारे पास चार कैंडिडेट्स आ जाते हैं या दो कैंडिडेट्स आ जाते हैं, तभी हमें अधिकार मिल रहा है वोट देने का, तभी हम जाकर के अपना वोट देंगे, तभी हम जाकर के चूज करेंगे कि हमें ये इंसान चाहिए, ये इंसान हमें नहीं चाहिए। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपको केवल एक ही कैंडिडेट मिल रहा है तो फिर आप वोट भी नहीं दोगे। समझ में आ गई बात? फिर आपके वोट की जरूरत है ही नहीं, उस इंसान को सीधे सीधे क्या कर दिया जाएगा, चुन दिया जाएगा। अब बात आती है एक और है, आरपीए का सेक्शन 65, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये भी बड़ा मजेदार है, ठीक है।
सेक्शन 65 किससे डील करता है? Equality of votes. अब ये कहानी पूरी क्या है, देखो समझो इस चीज को। मान लीजिए कि किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में दो लोग हैं, एक है ए और दूसरा है बी, ये दोनों चुनाव लड़ रहे हैं, ठीक। अब जब रिजल्ट डिक्लेयर हुआ, जब वोट्स काउंट किए गए, तो वोट्स काउंट होने पर पता चला कि भाई दोनों को जो वोट मिले वो बराबर मिले। अब क्या होगा, ये तो टाई हो गया, तो टाई हो गया तो अब इस सिचुएशन में सेक्शन 65 क्या कहता है? सेक्शन 65 कहता है कि ऐसी स्थिति में जो आरओ है, जो रिटर्निंग ऑफिसर है, वो रिटर्निंग ऑफिसर कौन सा सिस्टम अपनाएगा? लॉटरी सिस्टम। लॉटरी सिस्टम अपनाया जाएगा, समझे? मतलब फिर भाई लोगों ने वोट दिया, लोगों ने दोनों को बराबरी पर ला करके खड़ा कर दिया, लेकिन जब फैसला लेने की बात हुई कि जीतेगा कौन, तो वहां पर लॉटरी सिस्टम जो है वो अपनाया जाता है। मतलब आप समझिए कि एक सिक्का लिया जाएगा, दोनों कैंडिडेट्स को खड़ा किया जाएगा, ठीक है, और पूछा जाएगा भाई ये बताओ हेड लोगे या टेल लोगे, ठीक। उसने कह दिया मैं तो हेड लूंगा, उसने कह दिया मैं टेल लूंगा, सिक्का उछाला गया, जिसका सिक्का गिर गया वो क्या हो गया, जीत गया, उसके में एक वोट ऐड कर दिया गया। तो इसमें भी आप देखिए कि सिस्टम डोमिनेट कर रहा है और लोगों ने जिन्होंने वोट दिया उनको क्या कर दिया गया, साइडलाइन कर दिया गया। क्या ऐसा कभी हुआ है? आप सोच रहे होगे सर ऐसी बात कर रहे हैं, क्या ऐसा कभी होता है? देखो असम में अगर देखोगे तो वहां पर पंचायत के चुनाव हुए थे, छह जगह पर ऐसा हुआ था कि वोट्स टाई हो गए थे और सिक्का उछाल करके वहां पर रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था, ठीक है। दिसंबर 2017 में अगर देखोगे जो <clears throat> मथुरा वृंदावन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का इलेक्शन हुआ था और बीजेपी की कैंडिडेट थी मीरा अग्रवाल, ठीक है, वो भी इसी तरीके से जीती थी, वो टाई हो गए थे, लॉटरी सिस्टम से जीत गई। फरवरी 2017 में अगर देखोगे तो आपका जो <clears throat> बृहन मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है उसका इलेक्शन हो रहा था, उसका चुनाव हो रहा था, वहां पर भी बीजेपी के अतुल शाह जो हैं मतलब वोट्स टाई हो गए थे और फिर वहां पर लॉटरी सिस्टम से वो विक्टर डिक्लेयर किए गए थे। अब आते हैं कि अगर किसी व्यक्ति का नॉमिनेशन पेपर जो है उसने नॉमिनेशन किया और नॉमिनेशन रिजेक्ट हो गया, ऑप्शंस क्या है, है ना? क्या कोई लीगल इस तरीके की चीजें हैं, क्या कोई राइट्स हैं लोगों के? देखो सबसे पहली चीज तो है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल का ऑप्शन है। आर्टिकल जो आपका सॉरी आरपी जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1951 है वो बात करता है इलेक्शन ट्रिब्यूनल को सेटअप करने की कि अगर चुनाव को लेकर के कोई विवाद होता है तो सबसे पहले उसे कौन सुलझाने की कोशिश करेगा, इलेक्शन ट्रिब्यूनल सुलझाने की कोशिश करेगा। हालांकि अगर पार्टियां इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो बनाया जाएगा, अगर उसके फैसले से वो संतुष्ट नहीं हो, कहते नहीं भाई ये तो हमें फैसला हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो वो अपील कर सकती हैं हाई कोर्ट में और अल्टीमेटली कहां तक जा सकती हैं, सुप्रीम कोर्ट तक जा सकती हैं। ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब इसमें आता है आर्टिकल 329, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 329। आर्टिकल 329 ये कहता है कि आ, कोई भी election, no election shall be called into question except by an election petition before the concerned high court. मतलब ऐसा है, चुनाव अगर किसी जगह पर हो रहा है ना, तो आप चुनाव के मामलों को सीधे कोर्ट में लेकर के नहीं पहुंच सकते, है ना, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में लेकर के नहीं पहुंच सकते। उसकी पूरी प्रोसेस है, पूरी प्रक्रिया है। और उसमें क्या बात हुई, इलेक्शन पिटीशन की बात हुई कि जिस जगह पर है आप वहां पर, वहां का जो हाई कोर्ट है उसमें इलेक्शन पिटीशन जो है वो लेकर के जाइए। अब इलेक्शन पिटीशन फाइल करने का एक जो ग्राउंड है वो बिल्कुल है improper rejection of nomination papers. अगर किसी को लग रहा है कि भाई उसके जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं वो रिजेक्ट हुए और वो प्रॉपर तरीके से नहीं हुए, गलत तरीके से रिजेक्ट किए गए हैं, तो बिल्कुल वो इलेक्शन पिटीशन जो है वो डाल सकता है। आरपी एक्ट कहता है कि भाई हाई कोर्ट को क्या करना चाहिए, छह महीने के अंदर ऐसे ट्रायल्स कंप्लीट करने चाहिए, बट होता नहीं है, चीजें लंबी खिंचती हैं। इस चीज में हमें सुधार करने की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट आप जा सकते हो, भाई हाई कोर्ट ने फैसला दे दिया, आप हाई कोर्ट के फैसले से भी खुश नहीं हो तो 30 दिन के अंदर आप सुप्रीम कोर्ट में अपील डाल सकते हो। ठीक है, अब सुप्रीम कोर्ट ने देखिए दो इंपॉर्टेंट केसेस हैं, जगन्नाथ वर्सेस जसवंत सिंह 1954 का केस है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्डिक्ट दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा <clears throat> कि अगर किसी कैंडिडेट को लगता है कि उसकी जो इलेक्शन की प्रोसेस है, उसकी जो चुनाव की प्रक्रिया है वो करप्ट प्रैक्टिसेस से इन्फ्लुएंस हुई है, तो ये बात प्रूव करने की जो जिम्मेदारी है वो किसके ऊपर होगी, उसी कैंडिडेट के ऊपर होगी। ठीक है, दूसरा आता है Mohinder Gill versus chief election commissioner का जो केस है 1978 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक और वर्डिक्ट दी कि चुनाव जो होने चाहिए वो कैसे होने चाहिए, फेयर होने चाहिए। ठीक है, और किसी भी तरीके का अगर वायलेशन होता है तो उससे चुनाव क्या हो जाएगा, नलीफाई हो जाएगा। ठीक, साथ ही साथ इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जब इन्वेस्टिगेट करे, मान लीजिए इलेक्शन ट्रिब्यूनल के पास कोई मामला आया कि चुनाव में कुछ दिक्कत हुई है, गड़बड़ी हुई है, तो उसको करप्ट प्रैक्टिसेस की भी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए कि किसी तरीके कुछ करप्शन वगैरह तो नहीं हुआ है, पैसे का लेन देन तो नहीं हुआ है। हाँ, ये भी बोला गया कि भले ही जो पिटीशन आई है उस पिटीशन में अगर ऐसा नहीं भी लिखा हुआ है तब भी उसे इस तरीके की चीजों को जो है वो देखना चाहिए। और इसके बाद हम आएंगे कि एक और चीज आती है amending the first past the post system. ठीक है, ये भी एक बहुत आप कहोगे कि इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो first past the post system, हमारा जो पूरा जो चुनाव होता है वो चुनाव क्या होता है <clears throat> कि उसमें मान लीजिए चार कैंडिडेट खड़े हुए, ठीक है, जितने भी वोट पड़े मान लीजिए हंड्रेड परसेंट वोट पड़ गए। अब उसमें क्या होता है कि एक कैंडिडेट को मिल गए भाई थर्टी परसेंट वोट, ठीक है, दूसरे को मिल गए ट्वेंटी फाइव परसेंट वोट, तीसरे को मिल गए ट्वेंटी परसेंट वोट, ठीक है, तो यहां पर आप देखोगे सेवेंटी फाइव परसेंट वोट आपके हो गए। और इसके अलावा हम कहते हैं भाई चौथे को भी ट्वेंटी फाइव परसेंट वोट मिल गए, ठीक। तो अब इसमें जीतेगा कौन? जिसको तीस परसेंट वोट मिले, यानी कि जिसको सबसे ज्यादा वोट मिल गए वो जीत गया। मेजोरिटी वाला कोई सिस्टम नहीं है यहां पर, ये कोई सिस्टम नहीं कि चुनाव जीतने के लिए फिफ्टी परसेंट से ज्यादा वोट होने चाहिए, ठीक। हमारे यहां पर first past the post system है। अब आरपीए 1951 का जो एक्ट है ये ये कहता है कि मान लीजिए चुनाव डिक्लेयर हुआ, ठीक है, चुनाव अनाउंस किया गया, और होता यह है कि जब पहली बार अनाउंसमेंट हुआ तो किसी ने कोई नॉमिनेशन फाइल ही नहीं किया, कोई नॉमिनेशन फाइल करने के लिए नहीं आया। तो इसकी जगह पर क्या होना चाहिए, आरपीए एक्ट ये कहता है कि फिर सेकंड अनाउंसमेंट किया जाएगा, दोबारा से नोटिफिकेशन निकाला जाएगा कि भैया देखो चुनाव हो रहा है, आ जाओ सब लोग नॉमिनेशन करने। लेकिन आरपीए में ये चीज नहीं कि अगर बार बार ऐसा हो तब क्या होगा, तो ये चीज नहीं है, ठीक। अब इसमें एक बात आ जाती है कि भाई अगर मान लीजिए कि कैंडिडेट्स हैं, एक तरफ कैंडिडेट्स हैं, एक तरफ लोग हैं। इस इस पॉइंट को थोड़ा सा समझना, क्योंकि अभी जैसे कुछ दिन पहले न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल आया था कि बिहार का एक गांव है, है ना, और उसमें हुआ ये कि कोसी रिवर में फ्लड आई, बाढ़ आई, और कोसी रिवर ने क्या किया, उस गांव को दोनों तरफ से सराउंड कर लिया। मतलब वो गांव जो है बेसिकली एक आइलैंड बनकर के रह गया, पास की जो टाउन है उससे कट गया, ठीक है। वहां की जो आ, मतलब आप कहोगे जो रिप्रेजेंटेटिव है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, उसने भी कोई ध्यान नहीं दिया, गवर्नमेंट ने भी कोई ध्यान नहीं दिया। तो उन्होंने कहा कि हम वोट ही नहीं देंगे, हम इलेक्शन का क्या करेंगे, बॉयकॉट करेंगे, ठीक। अब देखो एक तरफ अगर कैंडिडेट्स बॉयकॉट करते हैं और दूसरी तरफ जो लोग हैं वो बॉयकॉट करते हैं, तो इंपॉर्टेंस किसकी ज्यादा है? जैसे मान लीजिए किसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में सिर्फ एक इंसान खड़ा हुआ, ठीक है, एक इंसान खड़ा हुआ और बाकी कोई भी ऑपोजिशन में नहीं आया, कोई भी नहीं आया, तब ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में जो खड़ा हुआ उसको चुन लिया जाएगा। या मान लो कि कोई खड़ा ही नहीं हुआ, ठीक है, कोई खड़ा ही नहीं हुआ, तो फिर क्या हो रहा है भाई, दोबारा से नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, फिर से चुनाव करा दिया जाएगा, ठीक। अब यहां पर यह चीज है कि अगर लोग बॉयकॉट करते हैं लोग बॉयकॉट करते हैं। मान लीजिए कि किसी जगह पर 100 वोटर हैं, उस 100 में से 90 ने कह दिया कि हम तो वोट डालने के लिए जाएंगे ही नहीं, तो क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक, तो बात यहां पर यह है कि कैंडिडेट्स जो है वो नलीफाई कर सकते हैं प्रोसेस को, अगर कोई खड़ा ना हो तो चुनाव रद्द हो गया, समझे। लेकिन लोग मिलकर के ऐसा नहीं कर सकते। अगर एक वोट भी किसी को मिल गया तो वो क्या हो जाएगा, जीत जाएगा। समझ आ रही है बात? ठीक है, तो इसमें एक चीज है कि भाई हमें अपना ये जो first past the post system है ना, इसे थोड़ा सा चेंज करने की जरूरत है। आप 50% मत करिए, बट एटलीस्ट ऐसा तो होना चाहिए कि कुछ परसेंटेज तो हो कि जब तक आपको इतने परसेंट वोट नहीं मिलेगा तब तक आप जो है चुनाव नहीं जीत सकते। ठीक है, एक और चीज है यहां पर नोटा। जैसे हम नोटा की बात कर रहे थे बार बार, भाई नोटा की तो कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं है ना। नोटा की सिग्निफिकेंस कैसे की जा सकती कि नोटा को भी आप एक कैंडिडेट मानिए, नोटा को भी आप एक कैंडिडेट मानिए। इंडिया में ऐसा नहीं है, हालांकि महाराष्ट्र में अगर देखोगे तो वहां की जो अर्बन लोकल बॉडीज है ना, उनके इलेक्शन में ऐसा होता है कि नोटा को भी एक कैंडिडेट मान लेते हैं। अब मान लो कि नोटा को सबसे ज्यादा वोट मिल गए तो नोटा जीत गया, नोटा जीत गया तो बाकी सब हार गए, और बाकी सब हार गए तो चुनाव दोबारा से होना चाहिए। समझ में आ रही है बात? तो ये भी ऑप्शन आना चाहिए। और तीसरी चीज ये है कि अगर मान लीजिए कि बार-बार नोटिफिकेशन निकाला जा रहा है, भाई अभी क्या हो रहा है, अभी ये हो रहा है कि एक बार नोटिफिकेशन निकाला, किसी ने नॉमिनेशन फाइल नहीं किया तो दोबारा नोटिफिकेशन निकाला, किसी ने नॉमिनेशन फाइल नहीं किया तो चुनाव क्या हो गया, रद्द हो गया। ठीक है, फिर से दोबारा से इलेक्शन होगा, फिर से नोटिफिकेशन निकाला जाएगा। ये सब चीजें कैंडिडेट्स पर डिपेंडेंट है चीजें। इसमें यह भी होना चाहिए कि अगर कैंडिडेट्स नहीं आते तो उस सीट को क्या कर देना चाहिए, उसको नॉमिनेटेड कैटेगरी में डाल दो, प्रेसिडेंट को पावर दे दो, भैया देखो इसमें कोई चुनाव नहीं लड़ना चाह रहा है, आप कुछ क्वालिफिकेशन बता दीजिए कि इन क्वालिफिकेशंस को जो पूरा करता हो उस इंसान को उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए क्या कर दिया जाए, नॉमिनेट कर दिया जाए। तो ये जो टॉपिक था ना, ये जो टॉपिक हमें देखने में बहुत छोटा सा लग रहा था, इसके अगर डायमेंशंस देखोगे तो काफी सारी डायमेंशंस हैं और सारी की सारी चीजों को हम लोगों ने डिस्कस किया। ओके, लास्ट में आप लोगों को बता दूं, हमारा जीएस का फाउंडेशन कोर्स चल रहा है। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे शाम को 8 बजे पॉलिटी क्लास आती है, फरिया मैम पॉलिटी क्लास लेती हैं। थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे शाम को 8 बजे ज्योग्राफी क्लास आती है, जो कि मैं आपकी लेता हूं। ठीक है, ये हमारे Telegram Instagram हैंडल का क्यूआर है, इंस्टाग्राम पर आप PareekshaBaaz को फॉलो कर लीजिए। ये हमारे Telegram चैनल का क्यूआर है, जहां पर इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी फीडबैक जरूर दीजिएगा, और जितने भी लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोगों से मुलाकात होगी अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, thank you so much everyone. जय भारत, जय हिंद।